Hey everyone, welcome back to TheLaymanWay, जहाँ पे हम मार्च के Current Affairs को डिस्कस कर रहे हैं फॉर, uh, UPSC Prelims 2022, है ना। और, uh, लास्ट lecture में हमने मार्च के Current Affairs से स्टार्ट किया था एंड ऐसे ही हम करते रहेंगे और मार्च में, मार्च एक हफ्ते में बेसिकली ये कंप्लीट हो जाएगा, एक डेढ़ हफ्ते में ये मार्च के Current Affairs कंप्लीट हो जाएंगे। उसके बाद जैसे ही अप्रैल ख़त्म होगा फिर हम अप्रैल के करेंगे, है ना। तो इससे क्या होता है ना, छोटे छोटे में ज़्यादा हो जाता है। आप रोज़ रोज़ का lecture बनाओ तो लंबा लंबा हो जाता है और अननेसेसरी इन्फॉर्मेशन भी इंक्लूड हो जाती है। ऐसे क्या होता है, पूरे के करंट, पूरे महीने Current Affairs करते हैं तो एकदम जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बस वही डिस्कस करते हैं और एकदम मेजर पॉइंट, बुलेट पॉइंट्स में ही हम डिस्कस करते हैं, correct. And <clears throat> if you are viewing this lecture for the first time, if you are new to our channel, please like, share, subscribe and also recommend these videos to your friends as well, so that हम भी ग्रो कर पाएँ और, और लोगों की हम मदद कर पाएँ। और इसके साथ साथ हमने CSAT का फाउंडेशन बैच भी स्टार्ट करा है। सो, uh, बैच 2 उसका स्टार्ट हुआ है, so you can enroll for the course. इसमें हम एक्सटेंसिवली हर एक टॉपिक को डिस्कस करते हैं एंड 1500 प्लस क्वेश्चंस हम इसमें प्रैक्टिस करेंगे, तो आपके CSAT की प्रिपरेशन की गारंटी हम लेते हैं इस चीज़ में। Uh, इसको करने के बाद you will be able to clear CSAT very easily. इसमें one on one doubt clearance session है दैट, uh, you can take, जिसको हम आपके डाउट्स को हम वन ऑन वन क्लियर करते हैं। इसके अलावा, uh, this course is running at 75% of discount at just 19999 rupees. So hurry up, go and enroll for the course. All the links are in the description. And इसके हमने डेमो वीडियोज़ और, uh, ओवरव्यू वीडियोज़ भी बनाए हुए हैं। आप हमारी Website पे जा सकते हैं W W W dot TheLaymanWay dot com, वहाँ पे जाके आप सारे कोर्सेज को पेड सेक्शन में जाके चेकआउट कर सकते हैं, करेक्ट। चलिए, अभी ये TheLaymanWay dot com है, है ना। अभी हम जल्दी से आगे बढ़ते हैं और आज का पहला आर्टिकल देखते हैं, that is about Perini dance, ठीक है। तो ये जो पेरिनी डांस है ये कहाँ पर होता है? तेलंगाना में ये परफॉर्म होता है पेरिनी डांस, है ना। तो ये एक एंशिएंट डांस है जिसको लॉर्ड शिवा के you know worship में बेसिकली उनको डेडिकेट करके ये डांस किया जाता है एंड किया जाता था या अभी भी किया जाता है, तेलंगाना में ये होता है बेसिकली। तो इसका नाम जो पूरा है that is Perini, Perini Sivathan, अ, सिवाथन दवम, है ना, शिवा, सिवाथ, शिवाथ, सॉरी। तो ये बेसिकली ये जो नाम आया है ये शिवा से आया है ना। तो आप देखोगे अगर इसको तोड़ने की हम कोशिश करें तो ये आएगा शिवा, है ना, शिवा और थ शिवात, शिवात इसको कर लेते हैं, इसको ब्रेक करने की कोशिश करते हैं क्योंकि हम ना ऐसे ही पढ़ते हैं शिवात। अरे यार क्या हो रहा है, शिवात, शिवात अंदवम, अंदवम, बेसिकली दवम मतलब होता है गॉड शायद, है ना, दवम, और शिवात मतलब शिवा को ये डेडिकेटेड है ना, लॉर्ड शिवा को ये डेडिकेटेड है, तो वहाँ से ही आता है। तो आपको ना नाम रटने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको दिख जाएगा, अगर ये आप तोड़ दोगे वर्ड तो आपको दिख जाएगा ये लॉर्ड शिवा के वर्ड you know praise में किया जाता है, ऑनर में किया जाता है। परिनी डांस है, बस आपको याद ये रखना है कि ये एक एंशिएंट डांस है, ऑब्वियसली गॉड शिवा को डेडिकेटेड है तो एंशिएंट ही डांस होगा, और ये तेलंगाना में होता है, है ना। तो ये याद रखना कि कौन सी सिटी में होता है, तेलंग सॉरी कौन से स्टेट में होता है, तेलंगाना में होता है ना। तो ये आपको याद रखना है। ककाटिया डायनेस्टी के टाइम इसको परफॉर्म किया जाता था, है ना। इट इज़ बिलीव्ड कि जब सोल्जर्स you know लड़ने जाते थे वॉर में तो इस डांस को परफॉर्म किया जाता था, ताकि उनकी विक्ट्री, मतलब ऐसा होता था कि शिवा को हम इम्प्रेस करें ये डांस करके तो ये जो हमारे सोल्जर्स हैं उनको जीत हासिल होगी वॉर में, तो ये बिलीव था। तो ये ध्यान रखना कि ये होता कहाँ है, तेलंगाना में होता है, स्टेट कौन सा है, तेलंगाना में होता है, और शिवा को डेडिकेटेड है, ठीक है, ये ध्यान रखना, दो चीज़ें ध्यान रखना। उसके बाद आगे बढ़ते हैं और स्त्री मनोरक्षा प्रोजेक्ट के बारे में बात करते हैं। इसका भी नाम तोड़ते हैं। देखो हर चीज़ हर चीज़ का सार नाम में होता है, मैं हमेशा समझाता हूँ आपको। स्त्री मतलब वुमेन हो गया है ना, स्त्री मतलब वुमेन, मनोरक्षा मतलब मनोरक्षा, मनोरक्षा मतलब मन की रक्षा, है ना। मन की रक्षा कैसे आप इंश्योर करोगे, जब आप मेंटल वेलबींग को इंश्योर करोगे, है ना। तो मेंटल वेलबींग को इंश्योर करने के लिए होगा ये। किसके मेंटल वेलबींग को इंश्योर करने के लिए होगा, स्त्री के, स्त्री मतलब वुमेन के, है ना। तो बेसिकली वुमेन की हेल्थ से रिलेटेड है, हेल्थ, उनकी हेल्थ को इंश्योर करेगा, है ना। तो कौन लॉन्च करेगा जब मेंटल वेलबींग आ रहा है, इसमें मेंटल वेलबींग को you know focus में लाया गया है, तो कौन कौन लॉन्च करेगा, निमहांस। एक ही ऐसी you know body है जो मेंटल वेलबींग को फोकस करती है, कौन सी है, NIMHANS, that is National Institute of Mental Health and Neurosciences Bangalore. तो इसको लॉन्च किया है किसने, निमहांस ने। आपने देखा, आपने एक वर्ड बस देखा, आपको शायद पता भी ना हो ये, बट थोड़ा बैकग्राउंड नॉलेज आपको पता था कि अच्छा मेंटल हेल्थ से रिलेटेड निमहांस है, है ना, और स्त्री मनोरक्षा मतलब वुमेन की मेंटल वेलबींग से रिलेटेड है। तो जब हम बोलते हैं ना कि प्रीलिम्स में इंटेलिजेंट गेसिंग चाहिए आपको, इंटेलिजेंट, आपको सब कुछ नहीं मालूम होगा, आपको इंटेलिजेंट गेसिंग करनी है, तो यही होती है इंटेलिजेंट गेसिंग। इंटेलिजेंट गेसिंग का मतलब ये होता है कि आप इंफॉर्मेशन रिलेट करके आप आंसर तक पहुंच पा रहे हो वहाँ पे, है ना। तो अगर मान लो आपने स्त्री मनोरक्षा प्रोजेक्ट के बारे में पढ़ा भी नहीं है, तो भी वहाँ ऑप्शंस को देख के आप ये गेस कर सकते हो कि ये मेंटल वुमेन की मेंटल वेलबींग से रिलेटेड है, और अगर वुमेन की मेंटल वेलबींग से ये रिलेटेड है तो कौन सा इंस्टीट्यूट बेटर एप्ट है इसको करने के लिए, दैट इज़ निमहांस। अब देखो ऑप्शन में अगर ministry of women and child development होता है ना, और निमहांस होता, तो आप कंफ्यूज हो जाते कि यार वुमेन है तो let's say women child development भी हो सकता है, बट फोकस किस पे आप ये देखो मेंटल वेलबींग पे फोकस है ना, तो कौन लॉन्च करेगा, निमहांस, है ना। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि NIMHANS with in collaboration with ministry of women and child development करे, ऐसा अगर ऑप्शन होता तो भी अच्छा होता है ना, तो भी सही होता। अब देखो अब इसमें यही यही कैच है, क्या कैच है, इसको लॉन्च किया है निमहांस ने, है ना, National Institute of Mental Wellbeing, but support मिल रहा है मिनिस्ट्री से। कौन सी मिनिस्ट्री इन्वॉल्व होगी, वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, तो दोनों इन्वॉल्व हैं। अब देख लो लॉन्च इसने किया है बट सपोर्ट और फंडिंग मिल रही है वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट से, बट वो सिर्फ फंडिंग दे रही है ना, फंडिंग और सपोर्ट दे रही है, बाकी launch as a project launch किसने किया है, निमहांस ने, ठीक है।
प्रोजेक्ट में क्या एम है कि भाई मेंटल हेल्थ की ट्रेनिंग देंगे 600 ओ एस सीज़ में। वन स्टॉप सेंटर्स जो होते हैं ना, पिछले साल भी हमने पढ़ा था वन स्टॉप सेंटर, अभी भी पढ़ रहे हैं। वन स्टॉप सेंटर मतलब सखी सेंटर्स, वन स्टॉप सेंटर जहाँ पे वुमेन क्या मतलब वुमेन को ग्रूम किया जाता है। मान लो आ, किसी वुमेन की मेंटल हेल्थ बहुत ख़राब है, साइकोलॉजिकली बहुत वो ख़राब है, है ना, तो उनको ग्रूम करके उनको सही किया जाता है, है ना। वन स्टॉप सेंटर उनका बेसिकली वुमेन का सपोर्ट दिया जाता है इन वन स्टॉप सेंटर्स में, है ना। वन स्टॉप सेंटर का कंसेप्ट ये है कि वुमेन के सारे नीड्स के वन स्टॉप सेंटर है ये। मतलब अगर उनकी तबीयत ख़राब है या कोई वो पर्सनल लाइफ में प्रॉब्लम फेस कर रही हैं, है ना, कुछ और चीज़ फेस कर रही हैं, तो आप वो वन स्टॉप सेंटर में आप जा सकते हो, है ना। तो ये 6000 वन स्टॉप सेंटर फंक्शनरीज हैं इंडिया में, वहाँ इसको लॉन्च किया गया है ना। प्रोजेक्ट जो है that would emphasize psychological wellbeing, तो ये नॉर्मल सी बात है, साइकोलॉजिकल वेलबींग को एम्फेसाइज करेगा, है ना, और मेंटल हेल्थ को इंप्रूव करेगा वुमेन की इंडिया में, ठीक है। समझ में आया? सोचना सोचना सीख पा रहे हो, एक एक जो अप्रोच होता है वो सीखो, इन सब चीज़ों से एक अप्रोच सीखो कि हम जब पढ़ते हैं ना तो हम पढ़ें भी ऐसे कि जैसे हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, है ना, तभी वहाँ प्रीलिम्स में भी हम उसी टाइप से थिंकिंग डेवलप कर पाएंगे, ठीक है। अब आगे आ गया है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, है ना, AIIB, इसके ऊपर क्वेश्चन भी आ चुका है पहले UPSC Prelims में, है ना, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के बारे में बात करते हैं। तो जो भी ये वैसे बैंक्स होते हैं ना, रीजनल बैंक्स, इनमें बेसिकली ये मल्टीलैटरल बैंक्स होते हैं, है ना, जो रीजनल अपलिफ्टमेंट पे फोकस करते हैं। अब जैसे ये एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर है तो इसमें नाम में क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर, तो ये क्या करेगा, जो एशिया में इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको डेवलप करेगा, है ना, उसमें इन्वेस्टमेंट करेगा, उसको डेवलप करने की कोशिश करेगा। तो ये मल्टीलैटरल रीजनल बैंक है ऑब्वियसली, ये तो पता ही चल गया आपको। मल्टीलैटरल डेवलपमेंट बैंक है जिसका फोकस क्या है कि हम सोशल और इकोनॉमिक आउटकम्स को इंप्रूव करेंगे एशिया में। कैसे इंप्रूव करेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ा के, है ना। It aims to stimulate growth and improve access to basic services by furthering interconnectivity and economic development in the region through advancement in infrastructure. तो इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ा के हम क्या सोशल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट करेंगे एशिया में। अब देखो, अब नाम में एशिया आ रहा है तो आपको लगेगा कि भाई सिर्फ एशियन मेंबर्स ही, एशियन एशियन की जो कंट्रीज़ हैं वही इसके मेंबर है, बट यहाँ पे क्या चाहिए आपको ध्यान रखना है कि सिर्फ एशिया की कंट्रीज़ इसमें मेंबर्स नहीं है, इसमें बाकी भी कंट्रीज़ मेंबर है। इसमें लगभग लगभग 100 के ऊपर मेंबर्स हैं अभी एट प्रेजेंट, और इसमें बाकी एशिया को छोड़ के भी बाकी मेंबर्स हैं। 75% जो मेंबर्स हैं वो एशिया का एशियन कंट्रीज़ हैं, बाकी जो 25% है वो बाहर की कंट्रीज़ है ना, जैसे जर्मनी हो गया, जर्मनी भी इसका मेंबर है, तो वो भी आपको ध्यान रखना है। तो ये ध्यान रखना है कि वर्ल्ड में एशिया है तो इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ एशियन कंट्रीज़ ही इसकी मेंबर है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद इसका हेडक्वार्टर की बात करें, ये आपको याद रखना है, बीजिंग चाइना में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। वोटिंग राइट्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा किसके पास वोटिंग राइट है, चाइना के पास। तो चाइना के पास छब्बीस परसेंट, लगभग लगभग साढ़े छब्बीस परसेंट इसका वोटिंग शेयर्स हैं। उसके बाद इंडिया आता है, तो आपको याद रखना कि A I I B, A I I B में सेकंड लार्जेस्ट वोटिंग पावर किसके पास है, इंडिया के पास है, सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट। सबसे ज़्यादा किसके पास है, चाइना के पास है। तो ये ध्यान रखना, सबसे ज़्यादा किसके पास है, चाइना के पास है। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका, बीजिंग में इसका हेडक्वार्टर है, है ना, तो ये आपको याद रखना है।
उसके बाद रशिया आता है, उसके बाद जर्मनी आता है। तो आप देख रहे हो कि जर्मनी भी है, यूरोपियन कंट्री भी इसमें you know इसका मेंबर है। तो ध्यान रखना कि एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक में सिर्फ एशियन मेंबर्स इसके मेंबर्स नहीं है, है ना। जो रीजनल मेंबर्स हैं वो 75% होल्ड करते हैं, ये मैंने आपको बता दिया। बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की बात करें तो the board of governors consist of one governor and one alternate governor appointed by each member country. तो हर एक मेंबर कंट्री एक प्रॉपर गवर्नर अपॉइंट करता है और उसके साथ एक अल्टरनेट गवर्नर अपॉइंट करता है। जो ये दोनों होते हैं ये अपॉइंटिंग मेंबर के प्लेजर पे अपॉइंट होते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं और इसकी बात करते हैं जो कि एक बहुत ही टफ सा वर्ड है, क्या नाम है इसका, अग्नि, अग्नि कंदकरम थेयम, है ना। अग्नि, क्या नाम है इसका, अग्नि कंदकर्णम, कंदकर्णन, ओके सॉरी, अग्नि कंदकर्णन थेयम, ठीक है। तो अग्नि कंदक, अग्नि कंदकर्णम थेयम, ये क्या है बेसिकली, थेयम एक बहुत डांस फॉर्म है बेसिकली, है ना। तो ये भी एक डांस का ही फॉर्म है, है ना। रिचुअल डांस है, वहाँ आप समझ सकते हो एक ritual form of dance worship है जो केरला और कर्नाटका में होती है। तो इस टाइप का जो वर्ड होते हैं ये सब साउथ इंडिया के वर्ड्स होते हैं, है ना। तो अगर नहीं भी याद आ रहा है आपको कि भाई कहाँ का है एग्जैक्टली, तो अगर ऑप्शंस में कोई साउथ इंडियन स्टेट है तो उसको आप आंसर मार देना, ठीक है। तो थेयम जो है, अग्नि कंदकर्णम थेयम, ये क्या है, ये बेसिकली एक डांस वर्शिप फॉर्म है जो केरला और कर्नाटका में किया जाता है, है ना। ये जो लोग होते हैं ये डिस्ट्रिक्ट्स के, इसमें केरला कर्नाटका में, ये लोग ऐसा मानते हैं कि भगवान को अगर हमको पहुंचना है तो वी कैन, वी कैन, हम भगवान से कनेक्ट थेयम डांस के थ्रू ही कर सकते हैं। तो ये थेयम को बेसिकली एक क्या बोलते हैं, ब्रिज मानते हैं टू गॉड। अगर हमको गॉड तक पहुंचना है तो हमको थेयम परफॉर्म करना पड़ेगा, है ना। ये चैनल मानते हैं इसको, ठीक है। तो they thus seeks blessing from the Theyyam, है ना। तो ये थेयम परफॉर्म करके गॉड की ब्लेसिंग्स को लेते हैं, ठीक है। थेयम जो है ये मेल्स ही परफॉर्म करते हैं, एक्सेप्ट एक एक्सेप्शन है जिसमें देवा कोतु थेयम है। देवा कोतु थेयम सिर्फ मेल्स परफॉर्म नहीं करते हैं, ये एक इकलौता ऐसा थेयम है जो वुमेन्स परफॉर्म करती हैं, है ना। तो ये ध्यान रखना, देवा कोतु थेयम जो है is the only Theyyam ritual perform by the women, बाकी सारे जो हैं सिर्फ मेल्स ही परफॉर्म करते हैं। तो ये जो है ये कहाँ पे परफॉर्म होता है, ये थे थेकुम्बद कोलुम टेम्पल में इसको परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो ये आप याद रखना, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये याद रखो कि थेयम है क्या चीज़ और कहाँ परफॉर्म होता है, केरला कर्नाटका में है। कौन परफॉर्म करते हैं, मेल्स परफॉर्म करते हैं, एक्सेप्ट देवु कोथु थेयम जो कि वुमेन भी परफॉर्म करती हैं, और ये as a dance worship ritual है, है ना। उसके बाद आगे बात करते हैं डे लाइट हार्वेस्टिंग की। तो डे लाइट हार्वेस्टिंग क्या है कि डे लाइट हार्वेस्टिंग ये है कि जैसे मान लो हम इसमें क्या करते हैं, जो सनलाइट होती है हम सनलाइट को यूज़ करते हैं इल्यूमिनेशन के लिए। इल्यूमिनेशन के लिए मतलब रूम में लाइट प्रोवाइड करने के लिए। आपने देखा होगा बहुत सारे ऑफिसेज होते हैं जो बंद होते हैं ना, जहाँ पे सनलाइट वगैरह थोड़ी नहीं आ पाती या आती भी है तो कम आती है। तो उसका मकसद ये है, इसका मकसद ये है डे लाइट हार्वेस्टिंग का कि हम जो डे लाइट आ रही है, जैसे ये फिगर देखो, जो ये डे लाइट आ रही है इसको हम इल्यूमिनेशन के लिए यूज़ करेंगे। तो जनरली ऑफिसेज में जो लाइट्स वगैरह होती हैं वो कहाँ होती हैं, सीलिंग पे लगी रहती हैं, सीलिंग से ही लाइट आती है ना। तो हम इसमें क्या करेंगे, एक ऐसे मतलब ऐसे एंगल पे हम वो लगाएंगे मिरर, जिससे हम जो सनलाइट आ रही है उसको हम रिफ्लेक्ट करके यहाँ पे लाएंगे। तो अब जब ये रिफ्लेक्ट होकर यहाँ कंसनट्रेट हो जाएगी तो यहाँ से पूरे रूम में लाइट आ जाएगी, है ना, फैल जाएगी, है ना। यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर लाइट पूरी रिफ्लेक्ट होती है, ठीक है, स्कैटर होती है। तो इस टाइप से हम इल्यूमिनेशन प्रोवाइड करेंगे और फिर इस रूम में सेंसर्स होंगे, तो वो सेंसर्स क्या करेंगे, ऑटोमेटिकली जो आर्टिफिशियल लाइट है उसको डिम कर देंगे या इंक्रीज़ कर देंगे as, as compare to the sunlight. अगर सनलाइट यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर ज़्यादा आ रही है let's say, है ना, ज़्यादा इल्यूमिनेशन सनलाइट कर रही है, तो वो सेंसर्स जो हैं वो जो आर्टिफिशियल लाइट हैं, जो ट्यूबलाइट्स हैं और बाकी सी एफ एल्स वगैरह हैं, उनकी लाइट को ये डिम कर देंगे। तो इससे होगा क्या, इससे बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इससे एनर्जी सेविंग होगी। सबसे पहली बात तो है ना, हम सब चीज़ें यही कर रहे हैं कि हमारा कार्बन फुटप्रिंट जो है, जो हमारा कार्बन फुटप्रिंट है वो डिक्रीज़ हो, है ना। तो उसके लिए हम ये चीज़ कर रहे हैं और इससे एनर्जी सेविंग्स बहुत ज़्यादा होने वाली हैं। तो इसीलिए इसको अब you know develop करने की बात कर रही है सरकार, है ना। तो एक स्टार्टअप है शायद, उसको ये लोग फंड कर रहे हैं कि उसको 5 करोड़ का ग्रांट दे रहे हैं कि आप you know ये इस टेक्नोलॉजी को डेवलप करिए और एडिशनल डेवलप करिए ताकि इसको हम सारे हाउस होल्ड्स में लगा पाएँ, ठीक है। तो ये इसीलिए न्यूज़ में था। उसके बाद आगे बढ़ते हैं और कवच की बात करते हैं। तो what is कवच? कवच क्या होता है? अगर ये हिंदी वर्ड है कवच, कवच का मतलब क्या होता है? डिफेंस एक इक्विपमेंट होता है ना। तो जैसे आप देखते हो कि सोल्जर्स जो हैं वो अपनी छाती पे कवच पहनते हैं ना, कवच पहनते हैं ताकि उनको अगर तलवार पड़े तो वो उनकी बॉडी बच पाए उससे, है ना, that is कवच। अभी क्या है, कवच का नाम इसीलिए आया न्यूज़ में क्योंकि ये एक क्या है, ट्रेन कोलिजन प्रिवेंशन सिस्टम है। तो जैसे ये देखो, ट्रेन जो कोलाइड कर, आपको पता है कि इंडिया में बहुत सारा ऐसा केसेस आता है जिसमें you know trains collide कर जाती हैं, इतने लोगों की you know, अ, उसमें डेथ हो जाती है। तो इसको प्रिवेंट करने के लिए ये कवच को लॉन्च किया गया है, कवच को डेवलप किया गया बेसिकली। तो कवच क्या करेगा, ट्रेन पे कवच प्रोवाइड कर देगा, मतलब जो ये ट्रेन्स हैं ये आपस में कोलाइड नहीं करेंगी कुल मिला के, है ना, और हम, अ, जो चीज़ें हैं उसको बचा सकते हैं, मतलब ट्रेन कोलिजन को बचा सकते हैं। तो इसको लॉन्च, इसको डेवलप किसने किया है? इसको डेवलप किया है research design and standard organisation ने, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़ के अंदर आती है। उसने इंड-, इंडियन इंडस्ट्रीज़ के साथ कोलैबोरेट करके इस कवच को बनाया है, है ना। अभी ये क्या है, automatic, automatic train protection system है, है ना, ये ध्यान रखना, इंडिया में ही डेवलप हुआ है, ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन सिस्टम है, मैंने आपको बता दिया। अब इसमें क्या होगा कि जैसे मान लो सेम पटरी पे दो ट्रेनें आ रही हैं ना, जैसे ये देखो दो पटरी पे सेम ट्रेनें आ रही हैं, तो ये क्या ऑटोमेटिकली ब्रेक लगा देगा, इसमें ब्रे-, रोक देगा, दोनों ट्रेन्स को रोकेगा, है ना, कि भाई सामने से सेम पटरी पे, अ, लाइन पे आ रही है ट्रेन, आप रुक जाओ, तो ऑटोमेटिकली ये, अ, बिना ड्राइवर के असिस्टेंस के वहाँ पे ब्रेक लगा देगा, ठीक है। तो it will automatically, uh, halt when it notices another train on the same line within a prescribed distance, ठीक है। तो ये चीपेस्ट, एकदम चीपेस्ट है और सेफेस्ट है। सेफेस्ट मतलब जो लेवल्स होते हैं सेफ्टी में, लेवल 1 2 3 4, उसमें सेफ्टी इंटीग्रिटी लेवल में ये चौथे नंबर पर है, है ना, with the probability of an error with one accident in 10,000 years. तो 10,000, अ, सालों में एक कोई एक्सीडेंट हो जाएगा, इतनी कम इसकी एक्सीडेंट की प्रोबेबिलिटी है, ठीक है।
इतना अच्छा है, मतलब ये इतना अच्छा सेफ्टी लेवल है इसका। तो ये आर डी एस ओ की बात कर लेते हैं, ये किसके अंदर है? ये मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के अंदर है, उसकी रिसर्च एंड डेवलपमेंट विंग है बेसिकली, है ना। It is one of the India's leading standard formulating bodies undertaking standardization work for the railway sector. तो रेलवे सेक्टर के लिए स्टैंडर्ड्स को फॉर्मुलेट करती है, उनकी रिसर्च एंड डेवलपमेंट विंग है ये, ठीक है, समझ में आ रहा है। आगे बढ़ते हैं और national commission for protection of child rights के बात, बारे में बात करते हैं, that is N C P C R, ठीक है। तो एन सी पी सी आर क्या है? ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, मतलब एक्ट के थ्रू बनी है, है ना। किसके अंदर आती है? एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल किसके अंदर है? Ministry of women and child development के अंदर आती है, है ना। इसको protection of child rights act 2005 के अंदर स्टैब्लिश किया गया था, तभी तो ये स्टैट्यूटरी बॉडी है। तो कौन सा एक्ट है? ये वाला एक्ट है, protection of child rights, protection of commission for protection of child rights act, है ना। कमीशन ने ऑपरेट करना स्टार्ट किया 2007 से। इसमें चिल्ड्रंस की जो डेफिनेशन है, ये जो चाइल्ड है, ये चाइल्ड कौन डिफाइंड है इसमें? तो 0 से 18 ईयर्स तक के जितने बच्चे हैं उनको चाइल्ड डिफाइन किया गया है इस एक्ट में। तो ये याद रखने वाली बात है क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट एक्ट्स में डिफरेंट डिफरेंट चाइल्ड की डेफिनेशन है, किसी में 15 साल है, किसी में 16 साल है, है ना। तो आपको ये याद रखना है कि जो एन सी पी सी आर है इसमें 18 साल, 0 से 18 साल तक का जो एज ग्रुप है उसको चाइल्ड डिफाइन किया गया है, है ना। इसमें बेसिकली एक चेयरपर्सन होता है और 6 मेंबर्स होते हैं, एटलीस्ट 2 वुमेन मेंबर्स होनी चाहिए इसमें, है ना, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है फॉर इनके जो मेंबर्स होते हैं उनको सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है फॉर 3 ईयर टर्म, ठीक है। मैक्सिमम एज क्या है? 65 ईयर्स हो सकती है और मिनिमम एज 60 ईयर हो सकती है फॉर मेंबर्स। तो चेयरमैन की जो मैक्सिमम एज है वो 65 ईयर्स हो सकती है और जो मेंबर्स हैं उनकी मैक्सिमम एज 60 साल हो सकती है। तो ये इस बेसिकली इसमें डिफाइंड है। फंक्शंस की बात करें तो ये राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 के अंदर ये कुछ फंक्शंस परफॉर्म करती है। कौन कौन से हैं? ये कंप्लेंट्स में इंक्वायर कर सकती है, कोई भी अगर लॉ में वायलेशन होता है चाइल्ड से रिलेटेड। उसके बाद ये इंडिविजुअल्स को बुला सकती है, है ना, उनसे एविडेंस ले सकती है, उनकी इंक्वायरी कर सकती है। इसके साथ साथ ये जो मजिस्ट्रेट हैं उनकी वो इंक्वायरी करा सकते हैं, है ना, मजिस्ट्रियल इंक्वायरी हो सकती है। उसके बाद ये रिट पिटीशन फाइल कर सकती है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में। इसके साथ साथ ये गवर्नमेंट को अप्रोच कर सकती है ऑफेंडर के प्रोसिक्यूशन के लिए, तो ये ध्यान रखना। इसके साथ साथ ये इंटरिम रिलीफ भी ग्रांट कर सकती है जो इफेक्ट होते हैं जिनका वॉयलेशन हो रहा है राइट्स का, जो ऐसे चाइल्ड हैं जिनका राइट्स का वॉयलेशन हो रहा है उनको रिलीफ भी ग्रांट कर सकती है, ठीक है। उसके बाद U UN human rights council की अगर हम बात करें तो उसको 2006 में फाउंड किया गया था, है ना। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। तो याद रखना कि यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल जो है उसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में। 47 मेंबर्स हैं, हर एक को 3 साल के टर्म्स के लिए इलेक्ट किया जाता है। तो 3 साल का टर्म के लिए इलेक्ट किया जाता है। हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, 2006 में फाउंड हुई थी, 47 मेंबर्स हैं, ये ध्यान रखना, ठीक है। Countries are disallowed from occupying a seat for more than 2 years consecutive term. तो 2 कॉन्सिक्यूटिव टर्म से ज़्यादा कोई भी कंट्री जो है वो अलाउड नहीं होती है सीट को ऑक्यूपाई करने के लिए, तो चेंज होता है उसके बाद बेसिकली, है ना। इसको जो रिजोल्यूशन होता है वो नॉन बाइंडिंग होते हैं। नॉन बाइंडिंग मतलब आपको मानने की ज़रूरत नहीं है, है ना। Non binding resolution on human rights issues through a periodic review of all 193 UN member states called universal periodic review. तो ये हर 193 कंट्रीज़ के ह्यूमन राइट्स का को उनके उन कंट्रीज़ को वो करती है, मतलब रिव्यू करती है ह्यूमन राइट्स के बेसिस पे, है ना, और बेसिकली रिजोल्यूशन पास करती है जो कि नॉन बाइंडिंग होते हैं। It oversees expert investigation of violation in specific countries. तो कुछ कुछ स्पेसिफिक कंट्रीज़ में ये वॉयलेशंस को इन्वेस्टिगेट करती है, एक्सपर्ट इन्वेस्टिगेशन करती है उसका स्पेशल प्रोसीजर के थ्रू। हर एक पॉइंट पे एक्सटेंसिव बेसिकली ये क्या करेगी, एक्सटेंसिव इन्वेस्टिगेशन करेगी उन इश्यूज़ पे, ठीक है। उसके बाद अगला जो टॉपिक है that is about Zaporizhzhia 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 nuclear power station. तो ये बेसिकली यूक्रेन का न्यूक्लियर पावर प्लांट है, है ना, one of the largest power plants है, जो दस वर्ल्ड में लार्जेस्ट पावर प्लांट्स हैं, न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं, उनमें एक है ये, है ना। अभी न्यूज़ में इसलिए आया था क्योंकि रशिया ने अटैक किया था, है ना, तो उसका एक जो बॉम्ब है वो उसके पास गिरा था, है ना, तो रिस्क आ गया था रेडिएशन से एमिट होने का, तो इसीलिए ये न्यूज़ में था, है ना। ये यूक्रेन में मैंने आपको बता दिया कहाँ पे, southern shore of Kakhovka reservoir, जो कि नाइपर रिवर पर है, है ना, नाइपर इसको बोलते हैं, नाइपर रिवर, प्रोनाउंस ऐसे ही करता है, वैसे इसका स्पेलिंग ये है नाइपर, नाइपर रिवर पे बेसिकली उसके शोर पर है ये, है ना। तो ये ध्यान रखना, लार्जेस्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट है यूरोप में, ठीक है। जस्ट अ मिनट। उसके बाद आगे बात करते हैं हंसा एनजी के बारे में। तो हंसा एनजी क्या है, ये है हंसा एनजी, ये बेसिकली एयरक्राफ्ट ट्रेनर है, है ना, तो इंडिया में ही डेवलप हुआ है, एयरक्राफ्ट ट्रेनर है। किसने डेवलप किया है, सी एस I R ने, council for scientific and industrial research की जो नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी है बैंगलोर में, उसने इसको डेवलप किया है, है ना। तो हंसा एनजी और हंसा न्यू जनरेशन जो ये एडवांस फ्लाइंग बेसिकली ट्रेनर्स हैं। तो कुल मिला के जो एयरक्राफ्ट ट्रेनर है ये एक एयरक्राफ्ट ट्रेनर है। अगर आ जाए कि Hansa N G was recently in news is a, तो वहाँ पे आपको चार पांच ऑप्शन, चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे, उसमें से एक होगा क्या, एयरक्राफ्ट ट्रेनर, तो वहाँ पे आपको आंसर मार देना है, ठीक है। उसके बाद आगे बात करते हैं नॉर्दर्न रिवर टेराफिन की। तो नॉर्दर्न रिवर टेराफिन क्या है, ये एक बेसिकली रिवर राइन टर्टल है, रिवर्स में रहता है, साउथ ईस्ट एशिया में ये मिलता है। One of the Asia's largest fresh water and break water turtles, है ना। तो ब्रेक वाटर्स क्या होता है, फ्रेश वाटर तो आपको पता है कि भाई साफ फ्रेश पानी आ रहा है, रिवर से पानी आ रहा है, that is fresh water. Break water क्या होता है, ब्रेक वाटर ये होता है कि जैसे ओपन सी होता है ना, तो ओपन सी को, ओपन सी को कोस्ट से थोड़ा अलग कर दिया जाता है। तो यहाँ पे एक बेसिकली बाउंड्री टाइप की बनाई जाए, बनाई, बनाई जाती है और इसके यहाँ पे फिर पानी होता है, ताकि ये जो वेव्स आ रही हैं उससे शोर जो है एक्चुअली उसको प्रोटेक्ट किया जा सके, है ना। That is called break waters, मतलब वाटर को हम ब्रेक कर देते हैं बीच में से। तो यहाँ पे बेसिकली ये टर्टल्स जो हैं फिर ब्रेक वाटर्स में ये मिलते हैं, है ना। इस ये अभी कहाँ कहाँ मिलते हैं, बांग्लादेश में मिलते हैं, इंडिया में मिलते हैं, सुंदरबंस में, कंबोडिया में मिलते हैं, इंडोनेशिया में मिलते हैं, मलेशिया में मिलते हैं, है ना। ये अपना मोस्ट ऑफ द टाइम पानी में ही बिताते हैं ना, सिर्फ लैंड पे आते हैं अपना अंडा देने, तो इसीलिए इसको रिवर टेराफिन बोलते हैं, क्योंकि ये most of the time rivers में ही रहते हैं। They are ever known to undertake long seasonal migrations to sand banks where they are hatched, है ना। तो लंबे लंबे माइग्रेशन करते हैं अपने एग्स को ले करने के लिए। आई यू सी एन स्टेटस क्या है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ध्यान रखना। साइट्स के अपेंडिक्स वन में आता है और डब्ल्यू पी ए के शेड्यूल वन में आता है, है ना। तो डब्ल्यू पी ए के शेड्यूल वन में आता है, साइट्स के अपेंडिक्स वन में आता है और आई यू सी एन में क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ये आपको याद रखना है, ठीक है।
उसके बाद आगे बात करते हैं बोल्ट्जमैन मेडल के बारे में। तो जो दीपक धार हैं, ये एक फिजिसिस्ट हैं आई आई एस ई आर पुणे से, जिनको ये बोल्ट्जमैन मेडल दिया जा रहा है, है ना। अब बोल्ट्जमैन मेडल क्या है, ये अवार्ड कौन करता है, ये कमीशन ऑन स्टैटिस्टिकल फिजिक्स, जो कि I U P A, I U P A P के अंदर आता है। जैसे आई यू पी ए सी पढ़ा होगा आपने बचपन में, बचपन में क्या मतलब टेंथ में पढ़ा होगा, Indian International Union for Pure and Applied Chemistry, वैसे ही International Union for Pure and Applied Physics भी होता है। तो आई यू पी ए पी जो है, not C that is P A P, वो ये अवार्ड करता है, ठीक है। बेसिकली अवार्ड तो कमीशन ऑन स्टैटिस्टिकल फिजिक्स करता है, जो कि इसके अंदर आती है। इसको 1975 में इनिशिएट किया गया था नोबेल लॉरिएट के जी विल्सन ने, जिनको जो इसके पहले रेसिपिएंट थे। और ये जो दीपक धर हैं ये पहले इंडियन हैं जिनको ये बोल्ट्जमैन मेडल मिल रहा है, तो ये ध्यान रखना, ठीक है। पहले इंडियन है तो इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, है ना। आजकल यूपीएससी कुछ भी पूछने लगा है, तो याद रखना है दीपक धर को मिला है। उसके बाद मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में बात करते हैं। तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्या है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट ने बनाई है ना। It has been instituted by central government. किस सेक्शन के अंदर, आर बी आई एक्ट 1934 के अंदर इसको बनाया गया है। इसमें बेसिकली छः मेंबर होते हैं, तो छः में से जो तीन होते हैं उसको सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है, है ना। ध्यान रखना सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है, बट सेंट्रल गवर्नमेंट का कोई मेंबर होता नहीं है इसमें, ठीक है। तो गवर्नमेंट मेंबर नहीं होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। बाकी जो तीन होते हैं वो बैंक के ही मेंबर्स होते हैं, आरबीआई के मेंबर्स होते हैं, जिसमें से एक खुद गवर्नर होते हैं जो कि इस कमेटी के एक्स ऑफिशियल चेयरपर्सन होते हैं, है ना। एक्स ऑफिशियल चेयरपर्सन होते हैं, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो ये करती क्या है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, ये बेसिकली डिफरेंट पॉलिसी रेट्स को डिटरमाइन करती है। एमएसएफ हो गया, marginal standing facility, repo rate, reverse repo, जो लिक्विडिट लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी होती है एलएएफ, है ना, वो सबको ये रेपो और बेसिकली रिवर्स रेपो को ये रेपो रेट जो होता है ना वो बताती है। आपने देखा होगा उसमें मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने रेपो रेट को बढ़ाया कम किया, ये सब आता रहता है न्यूज़ में, है ना। दो दो महीने में इसके बेसिकली रिव्यू होता है कमेटी का, जिसमें वो रेट को डिसाइड करती है, है ना। तो छः मेंबर्स होते हैं, तीन गवर्नमेंट नॉमिनेट करती है, तीन आरबीआई करता है, है ना। तीन आरबीआई के होते हैं, डेप्यूटी गवर्नमेंट जो हैं, डेप्यूटी गवर्नर जो होते हैं आरबीआई के, वो भी इसमें मेंबर होते हैं, है ना। कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल इसका मेंबर नहीं होता है, ध्यान रखना। टर्म क्या होता है, टर्म चार साल का होता है, है ना। And shall be shall not be eligible for reappointment, तो रीअपॉइंटमेंट में एलिजिबल नहीं रहते हैं, चार साल का टर्म रहता है, ये ध्यान रखना, है ना। और जो डिसीजन होते हैं वो मेजॉरिटी ऑफ वोटिंग से होते हैं, ठीक है, तो ये भी याद रखना। उसके बाद हम बात करते हैं आरबीआई के गवर्नर रोल के बारे में। तो आरबीआई का जो गवर्नर, आरबीआई के जो गवर्नर होते हैं वो कमेटी को चेयर करते हैं, है ना। He will not enjoy a veto power, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ मेजॉरिटी वोटिंग होती है। ऐसा नहीं है कि मतलब छः में, मतलब अगर वैसे तो कभी हो ही नहीं पाता ऐसा कि बराबर बराबर होगा। मान लो छः मेंबर है, है ना, छः मेंबर है तो तीन ने एक तरफ वोट किया, तीन ने दूसरी तरफ वोट किया, तो अब तो डिसीजन कैसे लें, तो ऐसा नहीं है कि गवर्नर के पास वीटो है, है ना। तो ये ध्यान रखना, it not enjoy veto power to overrule the other panel members but will have a casting vote in case of a tie. तो इस केस में इस केस में गवर्नर जो है अगर टाई हो जाता है, अगर टाई हो जाता है तो गवर्नर वोट कर सकते हैं। मतलब इसको कास्टिंग वोट बोलते हैं, इसको एक्चुअली वो वाला वोट नहीं बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, वीटो पावर नहीं बोलते हैं। वीटो पावर मतलब ये होता है कि आप ओवर रूल कर रहे हो किसी और के डिसीजन का, है ना। तो ये ध्यान रखना, फिर से मैं बता देता हूँ एक बार, थोड़ा कन्फ्यूजन हो गया। तो जैसे छः मेंबर है ना, तो छः मेंबर में से तीन मेंबर अगर एक साइड वोट कर देते हैं किसी फेवर में और बाकी अगेंस्ट वोट कर देते हैं, तो इसमें हो रहा है टाई। अब टाई के केस में गवर्नर फिर डिसाइड करते हैं कि क्या करना है, है ना। बट नॉर्मली नॉर्मली जो डिसीजन होते हैं उसमें वीटो पावर नहीं होती। वीटो पावर क्या होता है कि मतलब मान लो डिसीजन कोई दे रहा है, उसको आपने ओवर रूल कर दिया। मान लो चार लोग किसी एक पर्टिकुलर चीज़ को फेवर कर रहे हैं ना, आपने इसको ओवर रूल कर दिया और बोला कि नहीं नहीं ये नहीं होगा, दूसरी चीज़ होगी। This is called a veto power. तो वीटो पावर नहीं है गवर्नर के पास। बाकी हाँ, टाई के केस में कास्टिंग वोट है। कास्टिंग मतलब अगर टाई हो गया, दोनों पार्ट, दो तीन तीन एक तरफ वोट आ गया, तीन एक तरफ वोट आ गया, तीन दूसरी तरफ वोट आ गया, तो फिर जो वोट है वो गवर्नर करते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। अभी आज के लिए इतना रहने देते हैं, है ना। Thank you so much for listening to this lecture very patiently. For more such lectures you can log on to www.thelaymanway.com. Please leave us a review and I will see you in the next lecture of current affairs. I hope आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही है, आप CSAT के कोर्स में भी एनरोल कर सकते हैं। तो अगले lecture में मिलते हैं। Thank you so much, bye bye and take care.